नमस्कार, मैं हूं नरेश वत्स, Arth Parkash TV में आपका स्वागत है। पेश हैं अभी तक की हेडलाइंस। bjp ने राज्यसभा के लिए अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और महाराष्ट्र के उम्मीदवारों के नाम तय कर दिए गए हैं। दिल्ली हिंसा में पीएफआई पर दिल्ली पुलिस ने शिकंजा कसा है। अध्यक्ष और सचिव को सात दिनों की रिमांड पर भेज दिया है। सीबीआई ने बड़ी कार्रवाई करते हुए राजस्थान के नागौर में आयकर विभाग के अधिकारियों पर छापा डाला है, जिसमें कई अधिकारियों को गिरफ्तार किया गया है। और अब खबरें विस्तार से। bjp ने महाराष्ट्र, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश के अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। हरियाणा से रामचंद्र जांगड़ा, दुष्यंत कुमार गौतम को चुनाव मैदान में उतारा है। दूसरी तरफ आज देर शाम congress भी अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर सकती है। पूर्व सांसद दीपेंद्र हुड्डा को congress राज्यसभा में भेज सकती है। हालांकि राज्यसभा सांसद कुमारी शैलजा भी एक बार फिर राज्यसभा में आने के लिए जोर आजमाइश में लगी हुई है। निर्भया मामले में हाईकोर्ट ने दोषी पवन को झटका दिया है। उनकी याचिका को खारिज कर दिया है, जिसमें उन्होंने गवाहों की विश्वसनीयता पर सवाल उठाया है। यस बैंक के ग्राहकों के लिए राहत भरी खबर है कि आरटीजीएस की सेवा शुरू हो गई है। मौसम विभाग का कहना है कि 15 मार्च तक बारिश का माहौल बना रहेगा। दिल्ली में बारिश तो हिमाचल में बर्फबारी हुई है। कोरोना वायरस पर हरियाणा सरकार ने इसे महामारी घोषित कर दिया है। दिल्ली पुलिस ने दिल्ली हिंसा में कड़ी कार्रवाई करते हुए पीएफआई के अध्यक्ष और सचिव को हिरासत में ले लिया है। दिल्ली पुलिस शाहीन बाग में धरने और प्रदर्शनों को लेकर पीएफआई की भूमिका की जांच में लगी हुई है, इसीलिए अध्यक्ष और सचिव के ठिकानों पर छापेमारी की गई है। गृहमंत्री amitshah पहले ही कह चुके हैं कि दिल्ली हिंसा एक साजिश का हिस्सा था और दिल्ली की हिंसा भड़काने के लिए यूपी से लोग आए थे। सीबीआई ने भ्रष्टाचार के मामले में राजस्थान के जोधपुर और नागौर में छापेमारी की है। बताया जा रहा है कि कथित रिश्वत मामले में ऑनलाइन सर्वे के तहत रिश्वत ली जा रही थी, इसी के तहत सीबीआई ने छापेमारी की है। सीबीआई ने आयकर के वरिष्ठ अधिकारियों से भी इस सिलसिले में पूछताछ की है और कई अधिकारियों को हिरासत में लिया है। निर्भया मामले में एक बार फिर हाई कोर्ट ने दोषी पवन कुमार को झटका दिया है। उनकी याचिका को रद्द करते हुए कोई भी राहत देने से हाईकोर्ट ने मना कर दिया है। पवन ने याचिका लगाई थी कि जो गवाह है उसकी विश्वसनीयता पर सवाल उठ रहे हैं, ऐसे में उनको राहत दी। वित्तीय संकट का सामना कर रहे यस बैंक के ग्राहक अब दो लाख रुपए से ज्यादा के क्रेडिट कार्ड और लोन का भुगतान कर सकते हैं। यस बैंक ने बुधवार को कहा कि real time gross settlement RTGS सेवा को चालू कर दिया गया है। इससे ग्राहक अपने क्रेडिट कार्ड और लोन की देनदारी का अन्य बैंक खाते से भुगतान कर सकते हैं। अचानक हुई बारिश ने मौसम का मिजाज बदल दिया है। होली के बाद हुई अचानक बारिश थमने का नाम नहीं ले रही है। मौसम विभाग का कहना है कि 15 मार्च तक ऐसा ही मौसम बना रहेगा। दिल्ली में बारिश हो रही है तो हिमाचल में जमकर बर्फबारी हो रही है। अभी तक के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति और आप बने रहें Arth Parkash TV के साथ।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।